डरावनी रातें यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है भूत प्रेत, पिशाच और शैतानों की रोमांचक कहानी आपको इस चैनल पर सुनने को मिलती है अगर आपको ऐसी ही वीडियोज देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो हेड़फोन लगा लें, कमरे की लाइट्स आफ कर लें क्योंकि ये वक्त हो रहा है डरने का हेलो दोस्तो, मेरा नाम पैट रॉलिंस है और मैं न्यूजिलेंड का रहने वाला हूँ यहां के बड़े शहर आकलेंड में मैं रहता हूँ और यहां की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ता हूँ यहां पर बहुत मज़ा आता है अपने दोस्तों के साथ घूमना, फिरना और एक यूनिवर्सिटी का मज़ा कॉलेज में नहीं मिलता यहां पर आप हर तरह के काम कर सकते हैं और कई बार यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको ट्रिप भी मिलते हैं लेकिन वहां जाने का मज़ा असली नहीं होता जो अपने दोस्तों के साथ कहीं खास जगे पर घूमने जाएं वो मज़ा वहां आता है इस बार भी हम घूमने के लिए नए नए प्लैन मना रहे थे और मेरे दोस्त कभी किसी नई जगे का नाम लेते तो कभी किसी और देश का नाम लेकिन मैं उनको कह चुका था अपने देश में कई ऐसी जगे हैं जहां पर हम घूमने जा सकते हैं मुझे खाली पन सबसे ज़ादा पसंद होता है और पिक्निक मनाना बच्पन से ही मुझे पसंद रहा है बच्पन में मैं अपने पिता के साथ जंगल में जाया करता था वो पबलिक पार्क के पीछे का हिस्सा था उस जंगल में मेरे पिता, मेरी माँ और मैं वहाँ हम खाना खाया करते, शाम तक वहीं बैठे रहते, फूलों को देखते, जर्नों को देखते और इस तरहें पूरा दिन गुजर जाता शाद इसी कारण वो यादें अभी मेरे दिमाग में बसी हुई है मेरे पिता औस्टेलिया में रहते हैं और मेरी माँ का उनके साथ तलाग हो चुका है मैं दोनों के साथ कभी कभी मिलता हूँ लिकिन कभी भी अब दोनों को इकठा देख नहीं पाता इसी लिए उन पुरानी यादों को ताजा करने के लिए इस तरह मुझे पिकनिक पर जाना बहुत ज़ादा पसंद है और इस बार हमारे ग्रूप में एक लड़की नहीं कहा था क्यों ना स्पिरिट आइलेंड पर चलते हैं और न्यूजिलेंड के वैस्ट एरिया में ये जंगली इलाका है और पीछे एक बीच बना हुआ है ये छोटी सी पहाड़ी है लेकिन इस जंगली इलाके के बारे में कहा जाता है यहां पर भूत प्रीत का वास है और कोई भी रात को यहां रुक नहीं पाता इसलिए हर कोई वहां जाने से डरता है लेकिन हमारे ग्रुप के पाँच लड़कों ने ये प्लैन बनाया था कि वहां जाकर रहेंगे मैं शुरू-शुरू में मना भी करता रहा लेकिन वो मान नहीं रहे थे उन्होंने अपनी अपनी गर्लफरेंड को भी मना लिया था इसके साथ ही कॉलेज की कई और लड़कियां और लड़के भी हमारे साथ जाने को मान चुके थे कुल 30 लोग हो चुके थे जो वहां जाकर पार्टी करने के बारे में सोच रहे थे इसलिए बड़ी पार्टी का प्लैन बन चुका था और हम सब बहुत जादा खुश आखिर भूत या जगे में डिसको नाचते नाचते रोशनी चारों तरफ बिखेरे हुए क्या बुरा हो सकता है भूत भी हमें देखकर डर कर भाग जाएंगे मजाक मजाक में अपने दोस्तों को मैंने ये सब कहा था इसके बाद प्लैनिंग शुरू हो गई पंदरा दिन बाद हम उसी स्पिरिट बे पर जाने वाले थे मैंने उसकी जादा कहानिया नहीं सुनी थे बस इतना सुना था वहां भूत प्रित का वास है और रात को कोई वहां रुक नहीं पाता कारण क्या था मैं समझ नहीं पाया था जब सिर्फ एक हफता रह चुका था हमने बियर की बॉटल्स का वो पूरा का पूरा डिबा ही खरिद लिया था साथ ही पिकनिक का सारा सामान डीजे के वो बड़े बड़े स्पीकर भी हम खरीद कर गाड़ी में रखकर वहां जाने की पूरी प्लैनिंग कर चुके थे लेकिन एक हफता पहले मुझे पता चला वहां पर जैसिका भी जाने वाली है अब जैसिका थी हमारे इस कॉलेज की सबसे खूबसूरत लड़की और मैंने कई बार सुना था वो मुझे पसंद करती है और मैं भी उसे थोड़ा थोड़ा पसंद जरूर करता था लेकिन पता नहीं क्यों मुझे अपने कॉलेज में कोई गल्फेंड नहीं चाहिए थी मैं ज़्यादा ध्यान पड़ाई में लगाना चाहता था और बार बार मुझे सुनने को आता रहता था कि जैसिका मुझे कितना ज़्यादा पसंद करती है कई बार जब क्लास लगी हुई हूथी वो मेरे पास आकर बैठ चाहती वो तो मैं ही इतना सक्त था कि उठकर कभी इथर चला जाता कभी इथर चला जाता एक बार उसने पूछा भी था और मैंने उसे मना कर दिया था मैंने ये कहा था कि दो साल तक मैं कोई गल्फेंड बनाना नहीं चाहता बात ये नहीं है कि तुम खूबसूरत नहीं हो बात ये है कि दो साल तक मैं कोई गल्फेंड बनाना ही नहीं चाहता सिर्फ पड़ाई में ध्यान दिना चाहता हूं और अगर तुम इंतजार कर सकती हो तो थर्ड येर में मैं तुम से बात कर सकता हूं वो पता नहीं मेरा इंतजार कर रही है या मुझे पर गुसा है लेकिन जैसे का भी अब इस ट्रिप पर जाने वाली थी इसलिए मेरे तो पसीने छूटे हुए थे अब उससे कैसे बात कर पाऊंगा मुझे भी अंदर अंदर से वो काफी पसंद थी बस पड़ाई में ध्यान देने के कारण उससे मैं बात नहीं करना चाहता था अब वो मेरे साथ होगी और फिर से वहां अकीलेपन में पूछेगी क्यों मना किया था मेरी टांगें का अपनी लगती है उसे जवाब दीने में जब कोई आपको पसंद हो उसे ना करना इतना जादा मुश्किल भरा होता है अब समझ पाया था मैं इस तरह वो दिन भी आ गया सुछे छे बज़े ही कॉलेज केमपेस में सब पहुँच गए थे कुल 30 लोग वहाँ पर जाने वाले थे और पहुँचे हुए थे 35 अब धीरे धीरे जैसे हमारे साथ पिकनिक मनाने वालों की संख्या बढ़ती जा रही थी कुछ लोग जो हमें पसंद नहीं करते थे हमसे लड़ा करते थे वो भी इस ट्रिप पर जाने वाले थे मैं अपने दोस्तों को कह चुका था हमारे ये ट्रिप खराब ना करते लेकिन उनका कहना था वहाँ जाकर कोई खराब नहीं कर पाएगा वहाँ भूत प्रेथ हैं वो खुद देख लेते हैं अब ये लड़के बहुत जादा शरारती थे ये तीन लड़के कई लड़कियों से फ्रेंडशिप कर चुके थे उन्हें छूड चुके थे और बाकियों का काम भी बार बार खराब करते ही रहते बाकियों में जगडा डलवाते ही रहते अब वो भी वहाँ पर जाने वाले थे इस तरहें वहाँ पर हर तरहें की वेराइटी जाने वाली थी, कुछ जली लड़कियां, कुछ स्मार्ट लड़कियां, कुछ खूबसूरत लड़कियां, तो कुछ लड़ाकू लड़कियां, इसी तरहें कुछ शराबी लड़के, कुछ काफी मस्ती वाले लड़के, कुछ सो हम Spirit Bay के करीब पहुँच गए थे अब 4 किलो मीटर का सफर हमें चल कर उस बीच तक करना था अब पूरे इलाके को Spirit Bay यानि की Spirit Island भी कहा जाता है जब बड़े बड़े बैग कंधों पर टांगे हुए हम उस तरफ जा रहे थे डर काफी जादा लग रहा था वक्त 11 बजे का हुग अब हमारा ट्रिप किस तरफ चला जाएगा हमें कुछ पता नहीं लेकिन जिम्मेदारी हमारी होगी कोई दुर घटना न हो जाए इसलिए परेशानी थोड़ी बढ़ चुकी थी मैं अपने दोस्तों के साथ उन बड़े बैग्स को पकड़े हुए आगे बढ़ रहा था और इस ट्रिप में एक अच्छी बात हुई कि जिनसे हमारी नहीं भी बनती थी वो भी हमारी बात चुपचाप मान रहे थे क्योंकि वो भी पहली बार ऐसी जगे पर जाने वाले थे जिसे भूतिया कहा जाता था काफी लंबा सफर तै करके भारी भारी बैक को उठा कर थके हु यहां पर तो भीड लगी होनी चाहिए लेकिन कोई मौजूद नहीं था और कॉलेज के लड़के लड़कियां ऐसी जगे क्या करेंगे उन्होंने तो छलांगे लगाना शुरू कर दी और स्विमिंग सूट पहन कर जल्दी से समंदर में नहाना शुरू कर दिया यहां इस त उबसूरती को कैसे बया करूं आपने कभी समुद्री तट के करीब ऐसे पौधे नहीं देखे होंगे जिसमें फूल लगे हों उन फूलों को चूमते चूमते समंदर में नहाने का मज़ा कुछ अलग ही था वैसे भी हम पसीने से तरबतर हो चुके थे तो सबने समंदर में छलांगे लगानी शुरू कर दी मचलियों की तरे हम हिलते हिलते समंदर में नहा रहे थे और वो बीच काफी ज़ादा लंबा था नहाते नहाते तीन बजे का समय हो गया उसके बाद हम सब कह रहे थे जल्दी से यहां टेंट लगाने होंगे क्योंकि है तो यह जंगली इला इसकी बात कोई नहीं कर रहा था, तो हमने कहा वो पीछे वाली जो पहाड़ी है ना जो सपाट सी नजर आ रही है, वहाँ पर हम स्पीकर लगाएंगे, वहाँ पर स्टेज सजाएंगे और रात को वहीं पर नाचेंगे, इस बात पर सबने हमी भर दी थी, लेकिन सब के टेंट अलग अलग दूरी पर लगे हुए थे, कुछ बीच पर टेंट लगा कर अपना आराम करने लगे थे, तो कुछ जंगल के बीच में टेंट लगा कर आराम करने लगे थे, कई टेंट में तो दो-दो किलो मीटर का फांसला तक था, हमने सोचा था कि इतनी भीड जाएगी तो एक कपड़े उतार कर धूप से करहे थे। उसके बाद हमने खाना बनाना शुरू किया। खाना बड़ी जल्दी जल्दी खत्म हो रहा था, भीड़ी इतनी जादा थी। लेकिन एक बात अच्छी थी, सब फल लेकर आये थे। और खाने पीने की अपनी चीज़े भी लेकर आये थे। उसे एक बड़ी सी चादर पर बिचा दिया गया, जिसके बाद सब उस पर तुट पड़े थे। हर कोई खुश था और इस दिन के लिए शायद हमें याद रखा जाएगा। हर कोई हमारी तारीफ कर रहा था, जो हमें पसंद नहीं करते थे, वो भी हमारी तारीफ कर रहे थे। और इसे देखकर हम बहुत ज़ादा हैरान थे। पांच बजे तक वहाँ और कुछ नहीं हुआ था और धीरे धीरे अब यंगल में जल्द अंधिरा होने लगता है, हर किसी को ये पता नहीं चलता। हम बार बार स्पीकर पर ये कहे जा रहे थे कि सब इकठा हो जाएं और इसके बाद हमें यहाँ पिकनिक मनाना है, रात को नाजना है और ये रात सब के लिए सबसे अच्छी रात रहेगी। काम करते करते मैंने जैसिका को देखा तक नहीं था, वो लड़कियों के साथ उस जंगल के बीच में टेंट लगाने में लगी हुई थे और अब साफ लग रहा था, वो मुझे पर गुस्सा थे, अमूमन वो मेरे करीब रहा करती और मुस्कुराती रहती, मुझसे बात करने थी तो प्यार से की जा सकती थी, अब मैं सीधा पहुँचा था उस टेंट के पास, जैसे का उस टेंट में एक तरफ पेंटिंग कर रही थी, उसे देखते ही मैंने उसकी तारीफ की, वा कितने खुबसूरत पेंटिंग करती हो, लेकन उसने गुस्से में कहा, हाँ कुछ लो था और वो हसने का नाम नहीं ली रही, मैंने ठाना हुआ था, उसकी हसी तो निकाल कर ही रहूँगा, इसके बाद मैं एक पेड़ पर चड़ गया, और मैं कहने लगा, देखो, अगर तुम मुझे पर गुस्सा रही ना, उपर से चलांग लगा दूँगा, अब एक साल पीछे एक छोटी सी जील बनी हुई थी, उसमें छलांग लगाई थी, और जिस तरह से वो रोती हुई आई थी, उसने बयां कर दिया था, भूली नहीं है अभी मुझे, और जब उसने वो जील देखी, और मुझे देखते ही कहने लगी, तुम पागल हो, और मैं भी समझ ग मुझे मेरा जवाब मिल चुका है, और वो हांस्ती हुई गई थी, उसकी मुस्कुराहट ने सब कुछ बता दिया, और अब मुझे भी लग रहा था, भले ही मैं उसे गल्फरेंड ना बनाओ, एक बेस्ट फ्रेंड तो बना ही सकता हूँ न, इसमें वो भी कुश रहेगी, म मैं उसके टेंट में पेंटिंग करने के साथ देता जा रहा था, इसके बाद हम में काफी ज़ादा बाते हुई, अब वक्त छे बजे का हो गया था, इसके बाद सब लोग एक जगए कठा होने लगे, इसके बाद एक लड़के ने कहा, यहां पर ज़ादतर माओरी लोग रह करते थे, और तुम्हें पता है, जो माओरी लोग होते हैं, वो इस तरह रात की पिकनिक मनाने से पहले, भूतिया जगे पर एक खास अनुष्ठान करते हैं, हमें भी वो अनुष्ठान करना होगा, वो पीछे वाली जो खाई है न, वहां पर पवित्र पेड़ लगे हुए ह उन पवित्र पेड़ों के पास हमें जाना चाहिए, अब मैं मना कर रहा था, ज्यादतर हामी भर रहे थे कि पवित्र चीजों की पूजा हामी करनी चाहिए, जब कुछ लोग ऐसी बातों पर यकीन करते हों, बाकियों को भी यकीन करना पड़ता है, पैंतिस लोगों की कुंदिर के पास पहुँचे, वहां काफी उंची पहाडी थी, कदम भी देख देख कर रखने पड़ रहे थे, इसके बाद हम बस एक दूसरे पर नजरें गड़ाए हुए, आखिर अनुष्ठान कैसे करना है, अब अनुष्ठान की बात जिसने की थी उसे ये पता नहीं थ अनुष्ठान करना कैसे है, उसे बस ये पता था कि अनुष्ठान करना है, अब जैसिका को मैंने एक पेड़ के पास खड़ा किया था, वहां पर काफी फिसलन थी, तो मैंने कहा इस पेड़ के पास खड़ी हो जाओ, यहां काफी फिसलन है और किसी का पैर फिसला ना इस पह उस पेड़ के आसपास काफी ज़्यादा फिसलन थी और उसका पैर फिसला होगा वो फिसलती हुई पहाड़ी से नीचे की तरफ गई थी उसे पकड़ने के लिए मैं उस तरफ गया तो था लेकिन वो काफी दूर थी और उसकी पहाड़ी के उपर से गिरती हुई वो आवास ऐ जैसिका को क्या हुआ और कुछ मुझे पर इजाम लगा रहे थे तुमने जैसिका का ध्यान नहीं रखा जान बूज कर वहाँ पर खड़ा किया मैं कह रहा था अब तो उससे दोस्ती हुई है अब मैं कोई ऐसी चीज थोड़ी ना करूँग जिससे मेरी दोस्ती खराब हो ज जाए सारी की सारी भीड नीचे पहुँची थे उस जगह जाने का कोई खास रास्ता नहीं मिल रहा था उस दिशा में हम गए तक नहीं थे ये घने जंगल का रास्ता था और अंधेरा हो चुका था टार्ज की रोशनी में हम उस पहड़ी के उस तरफ जाते ही रहे जाते ही और अंधेरे में डर था ये लाका भूतिया है किसी के साथ कुछ घटना हो गई फिर क्या करेंगे लड़कियों को उपर टेंट में ही छोड़ दिया गया और पंदरा लड़के थे जो जैसिका को ढूंडने के लिए नीचे गए थे सबका कहना था जैसिका को चोट लगी और हमें उसे अस्पता ले जाना होगा मैंने कहा मैं जाने को तयार हूँ पिकनिक जाए भाड में अगर जैसिका को कुछ हो गया ना सबसे ज़दा बुरा मुझे लगेगा जैसे ही हम पाड़ी से नीचे उतरे थे आधे घंटे बाद नीचे हमने देखा कि जील में एक जरा सी खरौच थी और वहां पर मुस्कुरा कर वो कह रही थी आ गए इतनी जल्दी आ गए मेरी बाजू से काफी खून बह रहा है और मैं हैरान था तुम इतनी उपर से गिरी हो मैं तो डर ही गया था तुम्हें जादा चोट नहीं लगी और वो कहने लगी अच्छा जाद मैं यहां पर बैठी थी मुझे लगा कोई ढूनने के लिए तो आए गा ही और आधा घंटा लगा दिया मैंने जैसिका को कहा तुमने आवाज क्यों नहीं लगाई वहां उपर शायद आवाज पहुच जाती उसने कहा आवाजे तो बहुत लगाई लेकिन मेरा गला भी मेले में लेकर आया था इस तरहें जैसिका को गोद में उठा कर मैं उपर लेकर जा रहा था और कुछ लड़के बार बार मुझे पर तंज कसे जा रहे थे कि इनमें बात तो है बस छिपा कर रखते हैं और ये बाते सुनकर जैसिका बार बार मुस्कुराती जा रही थी और म मैं भी शर्मा रहा था मेरी कभी कोई गल्फरंड नहीं बनी थे जादा मेरा ध्यान पड़ाई में रहता था और इस तरहें से जैसिका को गोद में उठाया हुआ था तो मेरे दिल में भी पता नहीं क्यों लड़ू फूटे जा रहे थे जैसिका के घुटने में भी चोट लग पकड़ कर कहा रुको तुम से एक बात करनी है मैं थोड़ा शर्मा रहा था और मैंने उससे कहा हाँ बाहर करते हैं न तब ही उसने मेरी तरफ घूर के देखा और कहा चुप कर जाओ खास बात है जब मैं नीचे गिरी थी न वहां जील में मेरे सिवा कोई और भी मौजूद था मैं उसकी बाते सुनकर हैरान सा हो गया और भी मौजूद था क्या था और वो कहने लगी पता नहीं वो जैसे पूरी तरह से परचाई से बना हुआ कोई इंसान सा था बिलकुल काला लग रहा था उसके आर पार रोशनी भी नहीं जा रही थी और तब इतना ज़दा और वो मुझे दो जगे दिखा था मैं घबरास ही गई थी लेकिन चोट लगी थी मैं भागना नहीं चाहती थी मुझे लगता है यहां भूत प्रेत तो है मुझे शक है कि वो एक प्रेत था क्योंकि वहां रोशनी थी दिन का वक्त था इसलिए उसने कुछ किया नहीं मुझ खुदी जान जाएगे भागेंगे यहां से फिर तब जैसिका कहने लगी मुझे बाकियों की फिक्र नहीं है तुम अपना ध्यान रखना फिर मैं जैसिका को छोड़कर बीच साइड पर चला गया वहां काफी सामान रखा हुआ था अब हमें स्टेज का काम भी करना था दो उसके बाद एक चीख ने सब को डरा कर रख दिया ये उन शरालती लड़कों की चीख थी उस चीख को सुनकर पहले तो मुझे लगा वो प्रैंक कर रहे होंगे आखिर इस तरह लड़कियों की तरह कौन चीखता है उसके बाद वो लड़कियां तो समझने लगी थी कुछ ग देखा नहीं जा रहा था वहां अंधेरा ही अंधेरा था सामने स्टेच जो पेड़ों के पास हम लगाने वाले थे एक पेड़ पर वो लड़का टांगा हुआ था उसके कले में फांसी का फंदा एक तने पर वो लड़का हुआ उसकी आँखें बाहर और उसे देखकर हमारे पैरों तले जमीन खिसा गई हमारे पास कोई जवाब नहीं था आखिर इसने ये कैसे कर लिया और उसके साथ ही चीखें मार रहें किसी ने किसी ने ये किया है हमारा दोस्त ऐसा कर ही नहीं सकता वहां सबने मदद की एक दूसरे की तब उस लाश को पेड़ से उतारा गया और सबका कहना था पुलिस को फोन लगाना होगा यहां पर काफी गड़बड हो चुकी है इसने आत्म हत्या की है या किसी ने इसे मारा है हमें पुलिस को बताना होगा और उसके बाद एक लड़का बोला था इसे उतारा क्यों अगर इसे उतारा तो हम पर जजाम आएगा न पुलिस पुछेगी कि लटका हुआ था तो लटका रहने देने था न पुलिस को बुलाना था आपने उतारा क्यों अब इस बात का जवाब किसी के पास नहीं हर कोई एक तूसरे की तरफ दीख रहा और उसके बाद दोबारा उसकी लाश को वहाँ पेड़ पर लटकाया गया सब के सामने ऐसा दृश्य बनाया गया जैसा पहले था और सब को कहा गया कोई भी एक पुलिस को नहीं बताएगा कि हमने दोबारा लटकाया सब ये कहना कि ये ऐसे ही लटका हुआ था सब ने हामी भर दी थी लेकि तब सब ने वहाँ पर फोन लगाने की कोशिश की फोन की रेंज नहीं आ रही थे और हर तिशा में जाकर बीच में जाकर हमने जंगल के बिलकुल बीच में जाकर हर जगे पर फून लगानी की कुशिश की लेकिन रिंजा ही नहीं रही हमें चार से पांच किलो मीटर यहां से बाहर चलना होगा सड़क की तरफ वहां पर रिंज आएगी लेकिन उस तरफ जाने को कोई मान नहीं रहा अकेले कोई नहीं जाएगा अगर जाना है तो तीन चार लोग इकठे जाएंगे अब ये तीन चार लोग कौन होंगे ये हमें पता नहीं था इसके बाद अब तीन लड़के जो सबसे ज़्यादा शरारती थे वो हम पर एजाम लगा रहे थे तुमने ये पिकनिक का प्लैन बनाया हमें पहले से पता था तुम कुछ गड़बड करोगे मैंने का हम क्या गड़बड करेंगे अगर उसने फांसी का फंदा लगाया है तो इसमें उसकी गलती है वो किसी चीज से परिशान होगा उनका कहना था वो फांसी का फंदा नहीं लगा सकता किसी ने उसका कतल किया है और रसी लेकर यहां वो तो आया नहीं ये रसी किसकी है वो तीन लड़के वहां से जा चुके थे अब वो उस रूड तक पहुँचेंगे वहां सिगनल आएंगे और पुलिस यहां पर आएगी सब पर शक करेगी मुझे इस बात के लिए सबसे ज़्यादा डर लग रहा था और मैं सबसे ज़्यादा मदद करना चाहता था जैसी का की वो तो अकेली होगी उसे तो पता तक नहीं होगा बाहर क्या हो रहा है तो मैं भागता हुआ उस टेंट के पास पहुँचा था जैसे ही मैंने टेंट के अंदर देखा जैसी का वहाँ पर मौजूद नहीं थी फिर मैं धर उधर जांकने लगा और मुझे एक पेड के पास उल्टियां करती हुई जैसी का नजर आई और मैं उसके पास जाकर पूछने लगा आखिर क्या हुआ और जैसी का कहने लगी जब से उस जील से आई हुना सेहत काफी जादा खरब हो चुकी है ऐसा लग रहा है जैसे पेट में कुछ पच ना रहा हो उस जील से थोड़ी थोड़ी बदबू तो आ ही रही थी और वो प्रेत भी उस जील में देखा था लेकिन सब लोग चीखें क्यों मार रहे थे बताना ज़रा मैंने उसे सब कुछ बताया और वो भी डर चुकी थी अब वो मुझसे वादा मांग रही थी कि मेरे साथ रहना मैंने उस प्रेत को देखा है मुझे लगता है वो मेरे साथ कुछ भी घर सकता है क्योंकि सबसे पहले मैंने उसे देखा था हम सब को यहां से निकलना होगा मैं उसे समझाता रहा ये उस लड़के की खुदकुशी खुद के त्वारा की गई होगी किसी प्रेत कैस में हाथ नहीं हो सकता और जो तुमें नजर आया क्या पता वो सच में कोई प्रेत था या किसी जानवर की परचाई नजर आई हो वो मानने को तैयार नहीं थे लेकिन मुझ से दूर जाना नहीं चाहती थी वो इसके बाद चीख पुकार ने फिर से सननाटे को जैसे चीर कर रख दिया था लड़कियां चीख रही थी और वो चीख कर पहाड़ी के उपर भागती आई थी बीच पर अब कोई नहीं था वहां से भाग कर वो उपर आ रही तो सब उनसे पूछ रहे थे आखिर उन्होंने ऐसा क्या देख लिया उन्होंने कहा वहां खून देखा बीच की एक तरफ खून की लंबी सी धार बनी हुई थी ऐसा लग रहा था जैसे किसी जानवर को मारा गया हो और खून इस तरहें से बिच्छा हुआ था खींच कर उसे ले कर गया हूँ हम लग भग दस लड़के तीन लड़कियां उस तरफ जा रहे थे और जैसिका को मैंने टेंट में ही छोड़ दिया था उससे चला नहीं जा रहा था और उसे चक्कर भी काफी जादा आ रहे थे उसका चहरा पीला फिरने लगा था अब पहले तो ये देख कर आते हैं अगर कुछ गड़बड हुई उसके बाद सब के सब सड़क की तरफ निकलेंगे हमें कठे जाएंगे तो कोई खत्रा नहीं होगा मैंने ये ठान लिया था मेरे दोस्त भी मेरी बात मान चुके थे लेकिन एक बार बीच पर देख कर आना चाहते थे हाथ में चाकू लिये हम उस दिशा में जा रहे थे और जब हम उस जगे पर पहुँचे सच में उस रेत पर खून के निशान थे ऐसा लग रहा था किसी जानवर का खून बहा हुआ हो उसकी धार उस जंगल के एक तरफ जा रही थे हम सब टॉर्च की रोश्नी मारते हुए उस जगे पहुचे थे और वहाँ पर जो देखा एक लड़की राईली अपनी सहेली की गले को खा रही थे उसके मुँ में खून लगा हुआ और उसने गर्दन में अपने दांत गड़ाए हुए एक बाजू को आधा काट रखा था उसकी सहेली की लाश पड़ी थी जिसे वो खा रही थे ये देखते ही हम सब के पैर कापने लगे और वो हमारी तरफ जब भागी हम भी वहां से दूर जाना चाहते थे वो दो पैरों पर नहीं भाग रही थे जानवरों की तरहें चार पैरों पर भाग कर हमारा पीछा कर रही थे हम वहां से ऐसे भागे कि कुछ जिस दिशां में आसान लगा वहां भागने लगे मेरे दो साथी एक तरफ भागे मेरे एक साथी एक साथ था बाकी तो पहाडी के उपर की तरफ भागे मैं बीच की तरफ भागा था मेरा साथी मेरा हाथ पकड़े हुए काफी जादा डरा हुआ वो मेरा साथ चाहता था क्योंकि उसे डर लग रहा था ये भूतिया जगे है, यहां कुछ भी हो सकता है पर ये तात्माएं अपने शरीर को पकड़ लेती है कहते हैं कि शापित चीज जो यहां पर मिलती है अगर वो आपके साथ हो तो वो शाप सब को मारता है लेकिन हमने कोई भी ऐसी चीज को अपने पास रखा नहीं था मैं सोचे जा रहा था, कौन सी शापित चीज हो सकती है जो हमारे साथ है वो लड़की हमारा ही पीछा कर रही थे मैं और मेरा साथी समंदर के पानी में छलांग लगा चुके थे और अंधेरे में जोार भाता पानी बार बार उच्छाल मारे जा रहा था और हमें तट पर फैंक दीता और उस लड़की ने मेरे साथी की तांग पकड़ ली वो पागल हो जुगी थी, तांग पर दांत कड़ाए जा रही और मेरा साथी चीखे मारे जा रहा उसके बाद अपनी दोस्त को बचाने की मैंने कोशिश की उस लड़की को मैं समझा रहा था तुम कर क्या रही हो लेकिन वो पागल कुटे की तरें काटी जा रही थी तब मेरे हाथ में एक चाकू था और उस चाकू को सिर्फ मैं उस पर वार करने के लिए ही इस्तिमाल कर सकता था मैंने दो बार उसकी पीठ पर वार किये और वो ज़लानी लगी और मेरे साथ ही ने भी ये मौका दे कर उसकी गर्दन में चाकू गड़ा दिया वहीं पर खून की लहने उसकी करदन से उठने लगी थी और वो अंधेरे में भाग गई गरदन में चाकू लगा है फिर भी भागने की वो हिम्मत उसने कैसे दिखा दी तब मेरा साथ ही काफे जादा खून बहने के कारण ठक चुका था और कमजोर हो चुका था और कहता जा रहा था हमें इस इस इलाके से बाहर निकलना होगा ये जगे ही शापित है कोई ऐसी चीज जो यहां से ली है यहीं पर छोड़ जाना जब तक वो साथ रहेगी तब तक मात का मन्जर होगा यहां की कहानिया तुमने सुनी नहीं है लगा था और दूर तक देखा नहीं जा रहा था जानवरों की चीखने की आवाजे ऐसी थी जैसे इनसान चीख रहे हो ये आवाजे डरा रही थी और मेरा साथी उन कहानियों से इसे स्पिरिट बे कहा जाता है कहते हैं कि यहां लाशे नजराती हैं समंदर में दूसरी दुनिया की लाशे ये इलाका ही शापित है जहां लोगों की मौते हुआ करती थी कहते हैं कि इस जंगल से जो चीज आप जेब में रखलो या अपने पास ले लो जो इस जंगल की है जब तक आपके साथ रहेगी शाप भनकर आपको मौत के करीब ले जाती जाएगी किसी ना किसी ने तो यहां से कुछ कीमती कुछ जरूरी लिया होगा वो बस हमें मार रहे हैं जब मैं अपने दोस्त को उस पहाड़ी के उपर ले जा रहा था भागते हुए दो लड़के नीचे आए थे और चीखते चीखते कह रहे थे उपर उपर टेंट को किसी ने आग लगा दी दो लड़कियों को टेंट के बीच ही उन गद्दों के बीच बांध कर जला दिया किसी ने और ये सुनकर मेरे पैरों तले जमीन खिसा गई थी मेरा साथ ही जो अधमरा हो रहा था वो कहने लगा था चलो यहां से चलो यहां से यहां रुके तो मारे जाओगे मैं जल्दी से अब उस पहाडी के उपर ही पहुँचना चाहता था मुझे पता था खत्रा बहुत ज़ादा है लेकिन मैं अपने साथियों को ढूंड रहा था चीख रहा था चिला रहा था मैं जैस्का का नाम भी लिए जा रहा था कहां है वो मुझे उसे अपने साथ तो लेना ही होगा ना मैं उपर पहुच रहा था और वहां भागते हुए चीखते हुए कई लोग मिलते मुझे मेरे साथी नजर नहीं आए अब तो अपने साथियों के साथ बस बाहर निकलना था और मेरा दोस्त जो खून से लत्पत था लगभग बेहोश हो जला था उसका शरीर ठंडा फिरने लगा था क्योंकि खून काफी जादा बह चुका था मैं बस उस पहाड़ी के शिखर के करीब पहुँचा और वहाँ धुआं धुआं होते वो टेंट दिखे थे जिसमें एक टेंट जैसे का का भी था ये सोच कर मेरे हाथ कांप गए थे कहीं वो लड़की जो जल कर मरी जैसे का तो नहीं रोने लगा था और अपने साथी को वहीं पर छोड उन टेंट को मैं आग बुझाने की कोशिश कर रहा था मैं लकडियों से टेंट को इधर उधर फैंक रहा उसके बड़ी मुश्किल से मिट्टी डाल कर इस आग को थोड़ा बुझाया आस पास किसी से बात करने की कोशिश की लेकिन वो धुआ इतना ज्यादा था कुछ नजर नहीं आ रहा था बस दम भी घुट रहा और कोई मिल भी नहीं रहा पस आवाजें करीब से भागने की आवाजें वो भाग ऐसे रहे थे जैसे जानवरों ने हमला कर दिया हूँ भागलों की तरहें कभी दाई और कभी बाई और और जब मैं पीछे गया अपने दोस्त को उठाने के लिए वहाँ पर वो नहीं था खुद वो चल नहीं सकता था वो तो बेहोश हो चुका था लेकिन यहां से गायब कहा हो गया मैंने आसपास ढूंडने की बहुत कोशिश की पेड़ों के आसपास मैं देखता रहा लेकिन जमीन पर बस खून के निशान उसका पीछा करने लगा था जैसे कोई उसे खींच कर ले गया हो मुझे लगा कोई न कोई होगा न जो मदद करने के लिए उसे भी खसीट कर ले गया होगा लेकिन यह खून के निशान नीचे समुद्री तट की तरफ थे काफी देर तक खून के निशानों का पीछा करता रहा उसके बाद फटे हुए कपड़ी मिले और एक जगे बहुत ज़ादा मास के टुकडे मुझे उसका कटा हुआ सर मिला था किसी ने उसे मार दिया था लेकिन किसने इसका जवाब नहीं मिल पा रहा था वो चीकों ने डरा दिया था और मैं भागा था सड़क की तरफ अब तो बचने का एक ही रास्ता है सड़क की तरफ भागना जैसिका का क्या हुआ मैं नहीं जानता लेकिन अब खुद को जिन्दा बचाना था मैं सड़क की तरफ भागना शुरू हो गया और जैसे ही मैं एक पेड़ के पास पहुँचा वहाँ पर गिरी हुई जैसिका मिली मुझे जिसके पैर पर रस्सी बांधी हुई थी और उसे पेड़ से बांधा था किसी ने जैसिका को देखकर मैं कहने लगा था क्या हुआ जैसिका की सर पर चूट लगी हुई थी उसके कपड़े फार दिये गए थे जैसे किसी ने उसे जानवरों की तरे नोचने की कुशिश की हो तब जैसिका भी लगभग बेहोश होने की हालत में कह रही थी कोई है कोई है जो शरीर के अंदर घुस रहा है जैसे शरीर के अंदर घुस रहा है और जिसे तुम अपना समझ रहे हो वो भी हमला कर रहा है मेरी सहेली वो मुझे यहां बांद कर गई और वो कह रही थी तुम्हें खाने के लिए वो आएगा मुझे जल्दी खोल दो उसके पास जान नहीं थी उसकी उंगलियों पर जैसे पत्थर मारे गए थे उसकी उंगलियन दर्द कर रही थी मैंने वो रसी की गांट खुली और आसपास से वो कराहने की आवाजे चीखने की आवाजे दर्द की आवाजे यह हालत पतली कर देती है जैसिका को मैंने उठाया और उसके पाउं काम नहीं कर रहे थे जैसे उसकी टांगे दर्द कर रही हो और उसने कहा मुझे उठा कर ली जाओ यह तो अच्छा हुआ उसका वजन कम था वो पतली थी मैंने उसे उठा लिया फिर से गोद में उठा कर मैं भाग रहा था मैं पहले से ही ठका हुआ था और मुझे सडक तक पहुँचना था मैं ये जानता था कि वो तीन लड़के सडक पर पहुँच गए होंगे उन्होंने पुलिस को बुला लिया होगा लेकिन पुलिस के आने से पहले पहले वहां पर पहुँचना है और बचने की हर कोशिश करनी है ये भूतिया जगए सब को मार कर दम लेगी जैसिका को उठाते हुए मैं सीथा उस तरफ भागा था तीन से चार किलो मीटर का सफर होगा लेकिन धुए में दिशा नहीं नजर आती मैं किस तरफ बढ़ता समझ में नहीं आ रहा था कही जगे खाईयां आ रही थी वो पगडंडियां गायब हो चुकी थी बस सीथे जाडियों में उस जंगल के बीच से रास्ता ढूंडना पड़ रहा था दिशा सही भी है ये जान ही नहीं पा रहा था मैं और भागते भागते समुद्री तट के उस रेद पर जब गिरा था मेरी आँखें खुल गई थी ये कैसे मैं तो इस दिशा में भागा था ये समुद्री तट पर कैसे पहुँच गया और जैसे का भी रेद पर गिरी और उसकी चीख निकल गई थी सामने एक खंबे पर तीन सर लटके हुए थे ये वो शरारती लटके थे जो सडक पर पुलिस को फोन लगाने गए थे जैसे एक क्रॉस बनाया गया था लकडी का और क्रॉस के तीनों हिस्सों पर एक एक सर टांगा गया था ये देखकर मैं जैसिका को कंधे पर उठा कर ही भागने लगा था अब जैसे भागने का कोई रास्ता भी नजर नहीं आ रहा ऐसा लग रहा था इस धुंद ने हमें यहीं पर रोकने की पूरी तैयारी कर रखी है और इन तीन सरों से ये पता चल गया था ये पहुँच ही नहीं पाए सडक तक किसी ने इन्हें मार दिया है इसके बाद मैं बस इधर उधर भटक रहा और सीधा उन पेड़ों के पास पहुँचा वो पवित्र पेड जहां पर वो अनुष्ठान करने के बारे में सब कह रहे थे वहीं से फिसल कर तो जैसिका नीचे गिरी थी उस तरफ पहुँच कर मैं जैसिका को कह रहा था कहीं यहीं से हमने कोई अपमान तो नहीं कर दिया जो वो बुरी शक्तियां हमें मारने को उतारू हो गई तो जैसिका कहने लगी पता नहीं लेकिन नीचे नजर आया था वो काले रंग का अजीब सा प्रीत शायद नीचे जाकर देखना होगा क्या तुम नीचे जाना चाहोगे मैंने जैसिका को कहा नहीं मैं तुम्हें उठाकर नीचे तक नहीं जा सकता मैं इस तरह जादूर भाग नहीं पाऊंगा शायद कोई ना कोई हमें पकड़ ले और अब तो आवाजे आना भी बंद हो चुकी है कोई चीखने की आवाज नहीं थी जैसे हर तरफ सन्नाटा ये बयां कर रहा था कि हमले हो चुके हैं मातें हो चुकी हैं और अब जिर्फ जैसे हम ही बचे हो जैसिका को गले से लगा लिया था मैंने और कहा था जैसिका मुझे लगता है मुझे लगता है हम मरने वाले हैं और मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ मैं सच में तुम्हें पसंद करता था बस मुझे माफ करना मैं पढ़ना चाहता था तुम्हें मना करने का मुझे बिल्कुल शौंक नहीं था मैं तो तुम्हारे साथ पूरी जिन्दगी बिताना चाहता हूँ जैसिका ने भी मुझे गले से लगा लिया और कहा हमें वहां जाना होगा जहां कोई न जा सके आखिर एक पृत जहां से निकला हम वहां चलते हैं शायद उसे पता ना चले और ये रात गुजर जाए यहां दिन के वक्त कोई घटना नहीं होती रात को पृत नजर आते हैं अब मैं जैसिका के साथ उस पहाड़ी से नीचे उतरने लगा था उस जील की तरफ वहीं पर जैसिका गिरी थी और नीचे उतरते उतरते कई बार में गिरता जैसिका का खून भी काफी जादा बह चुका था और मुझे डर था वो भी बच नहीं पाएगी मुझे भी काफी जादा चोट लग चुकी थी अब मौत दिखने लगी थी सामने बस दर्द ना हो ये सोच रहा था मैं जब जैसिका को लेकर मैं नीचे की तरफ जा रहा था जैसिका लगभग भी होशी हो चली थी बस मेरे कान में बोल पा रही थी वो बार बार अजीब बाते करने लगते उसका दिमाग भी घूमने लगा था और मैं रोता रोता नीचे पहुचा था उस जील के पास काली रंग का साया सामने नजर आया था वो मुझे भी दिख रहा था और जैसिका कहने लगी थे वो तुमें देख तो नहीं चुका अगर उसने तुमें देख या वो हमारे पीछे आएगा जल्दी भागो मुझे लगा था वो उपर सबको मार रहा होगा तो हम यहां बच जाएंगे हमें भागना होगा और मैं अब जान चुका था भागने से फाइदा नहीं होगा अब मुकाबला करने का वक्त है मात तो एक नएक दिन सब की आनी है लड़कर मरें शायद बचने का मौका मिल जाएं जैसिका को पेड़ के पास लिटा दिया था मैंने और उसके बाद मैं आगे बढ़ रहा था उस काले साय की तरफ और वो काला साया मुझसे दूर जाने लगा था मैं भाग कर उसका पीछा करने लगा डरता क्यों है जब सब क मार चुका है तो मुझे भी मार वरना मैं तुझे खत्म कर दूँगा वो आगे आगे भागने लगा और मैं उसके पीछे पीछे तभी एक कुफा के पास वहां लकडी का पूरा मंदिर बना हुआ था ऐसा लग रहा था जैसे अनुष्ठान करने के लिए बनाया गया हो तो इसका मतलब वो मंदिर उपर नहीं नीचे है और लकडियों की जिस जगे को हम प्राचीन पवित्र जगे मान रहे थे वो असल में नीचे बनी हुई है बिलकुल उनके नीचे वाली वो जगे जहां से जैसे कागीरी थी और वो काला साया वहीं रुख गया और मैं जब उसके करीब गया तो वो काला साया बोल सकता था तुम मुझे देख सकते हो मेरा पीछा मत करो चले जाओ यहां से मरना नहीं चाहते तो भाग निकलो मैंने कहा अब तुम सब को मार ही रहे हो मुझे पता है बचने का कोई रास्ता नहीं है उसने कहा मैं कहा मार रहा हूँ ये भूत यह जगए सब को मारती है यहां हर कोई एक दूसरे को मारता है जब तक तुम्हारे साथ वो रहता है मैंने कहा साथ वो रहता है कौन रहता है उसने कहा वो जो इस जगए पर शाप से बंधा हुआ है अगर वो तुम्हारे साथ आ जाए तो वो लाशें बिछा देता है जिसे लेकर गए हो उसे वहीं छोड़ दो तब ही जिन्दा बच सकते हो उसकी बाते मैं समझ नहीं बा रहा था किसे लेकर गया हूँ मेरा साथी भी कह रहा था यहां चीजें शापित हैं उसे पास में नहीं रखना चाहिए कौन सी चीज लेकर गए हम उसने कोई जवाब नहीं दिया वो चुप था बस वो कह रहा था मेरे साथ भी पांच साल पहले यही हुआ था बस जो मेरे साथ हुआ मैं वो बया कर सकता हूँ यहां की सच्चाई कौन था मैं कहां से आया था कैसे मारा गया चाहते हो जाना मैंने कहा नहीं मुझे जनदा बचना है मुझे कोई कहानी नहीं जाननी मैं पीछे की तरफ भागा था और तभी मेरी नजर उस जील की एक तरफ पड़ी उपर से ही तो जैसीका गिरी थी और उस जील की एक तरफ पेड़ के उपर एक तीखी निकली टहनी पर जैसिका की लाश लटक रही थे उसे देखकर मेरी आँखें फटी की फटी अगर जैसिका वहाँ है तो वो कौन है जो मेरे साथ है जिसे मैं उठा कर घूम रहा हूँ जैसे ही मैं उस पेड़ के पास पहुँचा वहाँ भी जैसिका थी और जैसिका हलकी सी आवाज में चलो चलो जल्दी से निकलो मुझे यहां मत छोड़ो मैंने देखा वो काला साया आया था मारने के लिए तुम आ गए मैं बच गई वरना वो मार देता मुझे अब मैं इतना घबराया था कि यकीन नहीं कर पा रहा था तब ही मैंने जैसिका को कहा जैसिका तुम्हें याद है हम पहली बार कहां मिले थे जैसिका लड़ खड़ा कर कहने लगी नहीं नहीं मुझे वो बातें नहीं करनी चलो यहां से उठाओ मुझे मुझे जिन्दा बचना है मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैंने जैसिका को कहा जैसिका मुझे बताओ हम पहली बार कहां मिले थे बताओ मुझे जैसिका की आवाज काँ पर ही थी कहां मिले थे, कालेज में मिले थे मेरा सर घूम रहा है, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है मुझे अब सब कुछ समझ में आ रहा था जैसिका तो उपर से गिरते ही शायद पेड पर मर गई होगी और जिसे यहां से उठा कर हम लेकर गए वो जैसिका थी ही नहीं अब मैं कदम पीछे हटाने लगा था और जैसिका की आँखें खुल गए जैसे उसे दर्द होना बंद हो गया वो खड़ी हो चुकी थी उसकी टेड़ी मेडी सी टांगें और पिखलता हुआ उसका जहरा वो पार दर्शी सी दिखने लगी थी धीरे धीरे उसके बाल जड़े और जैसे पानी का बना हुआ इंसान मेरे सामने खड़ा था ये वो था जिसे शाप है इस जगे पर ये मात को यहां दहशत बना कर रखता है उसने तब मुझे पर छलांग लगाई थी और मेरे एक दोस्त का रूप बना कर मेरे कले को तक तक घौटता रहा जब तक मेरी सांसे नहीं रुक गई लाशें ही लाशें थी और मेरी आँखों के सामने अंधिरा हुआ और फिर जब मेरी आँख खुली मैं उस गुफा के बाहर था शरीर मेरा काला फिर चुका था पूरी तरहें से काला शरीर और मैं खुद से बात कर पा रहा था मेरे शरीर के अंदर से कई आवाजें अलग अलग नाम मेरे साथ ही जैसे का अलग अलग नाम एक ही शरीर में सब मरे एक शरीर में बंद चुके थे शाप में यहां भूतिया जंगल में मैं अब भी घुमता हूँ और एक ऐसा इंसान जिसने यहां किसी चीज़ को उठाया नहीं उसे एक कहानी बया की है मैंने भाहर जाकर बता देना स्पेरिट बे में कदम मत रखना रात को कोई मौत का मनजर होता है यहां पर और किसी पर भरोसा नहीं कर पाओगे अगर तुम जिन्दा रहे तो इस कहानी को सब तक पहुंचाना यह कहानी जूटी लगेगी लेकिन जो सच मानना चाहता है वो इस जानकारी के जरीए खुद को बचा सकता है मैं तो बचा नहीं पाया खुद को